इन खबरों के साथ आगे बढ़ रहे हैं। देखिए, अपनी मांग को लेकर किसानों का आंदोलन लगातार जारी है। पांचवा दिन है आज। शंभू बॉर्डर अंबाला पर बड़ी संख्या में किसान मौजूद हैं। टीकरी सिंघू बॉर्डर पर बड़ी संख्या में सुरक्षा बल तैनात है। किसानों को दिल्ली जाने से रोकने के लिए कड़ी सुरक्षा कर दी गई है ताकि किसी भी प्रकार से किसानों को रोका जा सके। लेकिन किसान अपनी हठ पर अड़ा है, दिल्ली जाने के लिए अड़ा हुआ है। ये देश का वो अन्नदाता है जो सड़कों पर उतर आया है, ट्रैक्टर के साथ, अपने वाहनों के साथ उतर आया है सड़कों पर। हालांकि कई दफा बातचीत हुई सरकार और किसानों के बीच, लेकिन 3 दौर की ये बातचीत हो चुकी है, लेकिन मांगों पर सहमति नहीं बन पाई है। किसानों को कहना है कि सरकार हमारी नहीं सुन रही है, एक भी मांग नहीं मानी गई है। साथ ही किसानों की तरफ से यह भी कहा गया है कि अगर हमारी मांगे नहीं मानी जाती हैं तो हम दिल्ली जरूर जाएंगे और जब तक अपनी मांगे नहीं मनवा लेते किसान, वो इसी तरह से आंदोलन करते रहेंगे। ये बातें किसानों की तरफ से कही गई हैं। तो किसानों को दिल्ली जाने से रोकने के लिए सुरक्षा हालांकि कड़ी कर दी गई है। कल किसानों और सरकार में चौथे दौर की बातचीत भी होगी। अभी तक 3 बैठकों में मुख्य मांगों पर बात नहीं बन पाई है। पांचवा दिन हो चुका है। और इस बीच आपको ये भी बता दें कि 3 दौर की बातचीत हो चुकी है, लेकिन फिर भी वो अपनी मांग पर अड़े हुए हैं क्योंकि बैठकें जो है वो बेनतीजा रही हैं, सहमति नहीं बन पाई है। इधर केंद्रीय कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा की तरफ से भी यहां पर कहा गया कि बैठक सकारात्मक रही है, चर्चा जो है वो फिर से की जाएगी, लेकिन किसानों का कहना है कि हमारी मांगे नहीं सुन रही है सरकार। अब देखने वाली बात होगी आखिरकार क्यों किसानों की बातों को नहीं सुना जा रहा है, उनकी मांगों पर विचार क्यों नहीं किया जा रहा है। बात होगी इसी विषय पर। और देखिए, अभी दिल्ली जाने से रोकने के लिए कड़ी सुरक्षा कर दी गई है, प्रशासनिक सुरक्षा जो है वो यहां पर लगातार की जा रही है। चलिए सीधे लिए चलते हैं पिहोवा में मेरे सहयोगी गगन जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। गगन, आज किसान आंदोलन का पांचवा दिन है, अपनी मांग पर अड़ा हुआ है किसान। देश का ये वो अन्नदाता है जो सड़कों पर उतर आया है अपनी मांगे मनवाने के लिए। देखिए, कई दफा बातचीत हो चुकी है सरकार और किसानों की, लेकिन सहमति नहीं बन पाई है। अभी फिलहाल क्या कुछ तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, क्या कुछ हलचल वहां पर नजर आ रही है?
बिल्कुल साधना, जिस आंदोलन का जो है पांचवा दिन है, किसान जो बॉर्डरों पर डटे हुए हैं। हम शंभू बॉर्डर पर भी वहां पर नजारा जो देखने को मिला है कि हजारों की संख्या में जो है किसान वहां पर बैठे हुए हैं ट्रैक्टर ट्रॉलियों के साथ। और वहीं बात की जाए तो हरियाणा जितने भी तमाम जो बॉर्डर हैं उन्हें पूर्ण रूप से जो है प्रशासन के द्वारा, पुलिस प्रशासन के द्वारा जो है पूर्ण रूप से सील कर दिया गया है। और सरकार की भी द्वारा जो है जो किसानों से जो अपील जो है की गई है कि कोई भी अगर जो प्रदर्शन जो है करना है वो शांतिपूर्ण तरीके से जो है प्रदर्शन करे। आप जो है बसेस या रेल के माध्यम से जो है दिल्ली
की गई थी, लेकिन जिस तरह से किसानों का कहना है वो ट्रैक्टर ट्रॉलियों के साथ ही वो जो है दिल्ली कूच करेंगे। 3 बार जो है बैठक हो चुकी है किसानों की और केंद्रीय मंत्रियों के साथ, लेकिन फिर भी कोई नतीजा जो है सामने नहीं निकल कर आया है। और अब जिस तरह से हरियाणा के कुछ किसान संगठनों की जिस तरह से हरियाणा के अंदर बैठक भी हुई थी, जिसमें कल जो है टोल को 3 घंटे तक जो है टोल फ्री भी किया गया था। उसके बाद जो है आज एक ट्रैक्टर मार्च भी जो है हरियाणा के कुछ जिलों के अंदर जो है किसानों के द्वारा जो है निकाला जाएगा कि रोज प्रदर्शन जो है किसान जो अपना प्रदर्शन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। किसानों का कहना यही है कि हमारी जो मांगे हैं वो दिल्ली जाना हमारा कोई जरूरी नहीं है, बॉर्डर तोड़ना हमारे कोई जरूरी नहीं है, बस हमारी जो मांगे हैं वो मान ली जाए, हम अपने घर को वापस।
है वो मान ली जाए, हम अपने घर को वापस चले जाएंगे। इस तरह से जो है किसानों का कहना है। लेकिन अगर जो आज जो जिस तरह से संडे को जो है एक अहम जो है बैठक जो है बताई जा रही है और अब उस बैठक में देखते हैं क्या कुछ नतीजे जो है सामने निकल कर आते हैं। किसानों का कहना है कि हम अपनी मांगे जो है मनवा कर ही रहेंगे। आज भी हरियाणा के अंदर जो है ट्रैक्टर मार्च जो है किसानों के द्वारा जो है निकाला जाएगा और संडे को जो है एक अहम जो बैठक जो है बताई जा रही है चंडीगढ़ के अंदर केंद्रीय मंत्रियों की और किसान नेताओं की। अब देखना ये होगा कि उसके अंदर क्या कुछ नतीजे जो है सामने निकल कर आते हैं। किसानों का सिर्फ एक ही बात को कहना है कि हम जो है अपनी मांगे मनवा कर ही रहेंगे। वहीं हरियाणा के डीजीपी के द्वारा भी आम लोगों से अपील की गई है। उन्होंने जिस तरह से रूट को जो डाइवर्ट करके जो है इंफॉर्मेशन जो है जो जारी की गई है कि लोगों को आने जाने में किसी तरह की, और जिस तरह से आज पांचवा दिन है और किसान आंदोलन का और काफी दिन हो चुके हैं, इंटरनेट सेवाएं भी जो बंद है, इससे आम जनता को काफी परेशानियों का जो है सामना जो है करना पड़ रहा है। जिस तरह से ऑनलाइन पेमेंट जो है लोग जिस तरह से आज के समय में वॉलेट जो है बहुत ही कम रखते हैं, ऑनलाइन पेमेंट के माध्यम से जो लोग पेमेंट करते हैं उनके नेट बंद हो चुके हैं और आज के समय में इंटरनेट बंद होना बहुत बड़ी बात है। और डीजीपी, हरियाणा के डीजीपी द्वारा लोगों से अपील की गई है कोई भी ऐसी अफवाहें ना फैलाएं जिसकी पुष्टि ना हो सके, और जो लोग सोशल मीडिया पर गलत अफवाहें फैला रहे हैं उन पर भी खास जो है ध्यान रखा जा रहा है। नियम अनुसार उन पर भी जो है कार्रवाई जो है की जाएगी। आज हरियाणा में जो है ट्रैक्टर मार्च निकाला जाएगा और अब संडे को ही पता लग पाएगा कि किसानों और केंद्रीय मंत्रियों के बीच में क्या कुछ बैठक में क्या कुछ नतीजे जो है सामने आते हैं। जी साधना।
बिल्कुल गगन, देखिए हम बात कर रहे थे क्योंकि देखिए तीन दौर की जो वार्ता है वो यहाँ पर हो चुकी है, तीन बैठकों में मुख्य मांगों पर सहमति नहीं बन पाई है। कारण क्या है? क्या सरकार सुनना नहीं चाहती है किसानों की बातों को? हालांकि किसानों की तरफ से तो ये भी कहा गया है कि सरकार हमारी कोई भी मांग नहीं मान रही है, लेकिन जब कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा की तरफ से कहा गया कि सकारात्मक माहौल में चर्चा हुई है, तो क्या मतलब कारण क्या है जो सहमति नहीं बन पा रही है? बार बार बैठकें होना, बार बार बेनतीजा होना बैठक।
बिल्कुल साधना, जिस तरह से देखिए सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिली है कि 13 मांगे कुछ किसानों की जो है और उसमें से जो है सरकार के द्वारा जो है 10 मांगे मान भी ली थी और किसानों का कहना है कि वो अपनी 13 की 13 मांगे जो है मनवा कर ही रहेंगे। और 3 बार की वार्तालाप हो चुकी है, अब चौथी वार्तालाप जो है होनी है। तब तक जो है कि किसान जो है बॉर्डरों पर बैठे रहेंगे। उन्होंने सरकार और प्रशासन को आश्वासन दिया है कि अब वो आगे नहीं बढ़ेंगे जब तक चौथी बार की वार्तालाप जो है नहीं हो जाती। वो शांतिपूर्ण तरीके से शंभू बॉर्डर पर बैठे रहेंगे। लेकिन देखिए पता नहीं लग पा रहा है कि किस वजह से जो है जो बैठक है सफल नहीं हो पा रही है। लेकिन सरकार के द्वारा लगातार जो है किसानों से अपील जो है की जा रही है कि शांतिपूर्ण तरीके से आप प्रदर्शन करें और जो है उन्हें जो है किसी भी बात का जो है जो सोल्यूशन है वो बैठकर ही जो है निकाला जा सकता है। इसलिए सरकार लगातार जो है किसानों को बार बार जो है बातचीत के लिए बुला रही है और किसी न किसी तरीके से जो है इस बात का जो है जो हल जो है निकल जाए, क्योंकि इससे आम जनता भी काफी परेशान जो है हो रही है। रूट डाइवर्ट हो चुके हैं, नेशनल हाईवे 44 जो है पूर्ण रूप से जो है देखिए जब शंभू बॉर्डर के बाद जब दिल्ली जाना हो किसी को तो आप ये लगा लीजिए नेशनल 44 ही जो पकड़ता है। शाहबाद में भी बैरिकेड लगाए हुए हैं, करनाल के अंदर भी बैरिकेड लगाए गए हैं और जो दिल्ली हरियाणा और दिल्ली का जो बॉर्डर है उसे प्रशासन के द्वारा पूर्ण रूप से जो है बंद भी कर दिया गया है। तकरीबन 5 से 6 लेयर की जो है वहां पर जो बैरिकेड्स जो है की गई है। इसी तरह की शंभू बॉर्डर पर भी बैरिकेड्स जो है देखने को मिल रही है। किसानों का कहना यही है कि हमारी जो है मांगे मान ली जाए। हमारा मकसद दिल्ली जाना नहीं है, हमारा मकसद जो है बैरिकेड्स तोड़ना नहीं है। अगर जो हमारी मांगे मान ली जाती है हम शंभू बॉर्डर से ही अपने घरों को जो वापसी चले जाएंगे। और उसके बाद जो है अभी हरियाणा के कुछ किसान।
ठीक है गगन, आप नजर बनाए रखिएगा, आपसे हम जानकारी लेते रहेंगे। बहुत शुक्रिया नजर बनाए रखने के लिए और जानकारी देने के लिए।
और मेरे सहयोगी प्रदीप भी जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। प्रदीप, देखिए लगातार किसान आंदोलन पर है, आज पांचवा दिन है आंदोलन को, बार बार बैठकें हुई हैं, 3 बैठकों में सहमति नहीं बन पाई है। अभी फिलहाल कुछ जानकारी आप दे पाए तो।
जी बिल्कुल, देखिए 5 दिन हो गए हैं लगातार किसान बैठे हुए हैं और पंजाब और हरियाणा की सीमाओं पर। और दाता सिंगावाला की अगर मैं खास बात करूं तो दाता सिंगावाला बॉर्डर है जो ये हरियाणा जींद जिले का आखिरी बॉर्डर है, आपको बता दें। और यहाँ पर किसानों का यही मानना है कि इस बार दिल्ली की ओर कूच करेंगे। 3 दौर की बैठक हो चुकी है, उसके साथ उसके बावजूद भी कोई हल बीच में नहीं निकला है और नहीं निकलने के कारण चौथे दौर की जो मीटिंग होगी उसके इंतजार में किसान है। किसानों ने कहा है कि शांतिप्रिय तरीके से हम बैठे रहेंगे तब तक किसान नेताओं का कोई कॉल नहीं आता। इसलिए कह सकते हैं कि 2 दिन से जो स्थिति है वो कहीं ना कहीं ठीक नजर आ रही है, शांतिप्रिय बैठे हैं किसान। लेकिन अगर पहले 2 दिन की खास बात करूं तो उस टाइम स्थिति बहुत ही ज्यादा तनावपूर्ण रही है। ऐसे में आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए हैं, वाटर कैनन का प्रयोग भी किया गया है, कई किसान भी घायल हुए हैं, कई जवान भी घायल हुए हैं। यानी कि निरंतर जो तनावपूर्ण स्थिति के बाद जो बैठक का इंतजार था किसानों को, लेकिन वो बैठक भी कह सकते हैं कि विफल रही है क्योंकि उसके अंदर कुछ भी निकल कर नहीं आया, बात कोई भी निकल के सामने नहीं आई, कोई सहमति नहीं बनी। ऐसे में चौथे दौर की मीटिंग के लिए किसानों को इंतजार है कि कहीं ना कहीं अगर कुछ मीटिंग के अंदर सकारात्मक रूप ले ले मीटिंग, तो ऐसे में किसानों का मानना कि तब तक हम शांति प्रिय बैठे रहेंगे। और किसानों ने ऐलान कर दिया या तो हमारी मांगे मान लो, नहीं तो इस बार दिल्ली की ओर हम कूच करेंगे। ऐसे में जो 352 है NH Haryana से होते हुए पंजाब के जो किसान है दिल्ली जाते हैं, जिसके माध्यम से वहां पर खनौरी बॉर्डर है, उस खनौरी बॉर्डर के ऊपर पैरामिलिट्री की फोर्स है, पुलिस प्रशासन है, उच्च अधिकारी वहां पर डेली बैठते हैं। कल भी 3 SP वहां पर मौजूद रहे हैं। उसके बाद दूसरा बॉर्डर आता है उझाना के पास बनाया हुआ है, जो पुलिस ने दूसरा बॉन्ड कह सकते हैं, वहां पर भी पूरी तैयारी की गई है। ऐसे में अगर मैं नरवाना की बात करूं तो तीसरा बॉन्ड जो पुलिस का वो नरवाना के अंदर है। ऐसे में निरंतर जो है 3 बॉन्ड बनाए गए हैं यहाँ पर, मात्र 50 किलोमीटर के अंदर 3 बॉन्ड है। और किसानों को रोकने के भरसक प्रयास जो प्रशासन द्वारा किए जा रहे हैं। प्रशासन का कहना कि इस बार हम कूच दिल्ली की ओर ऐसे किसानों को नहीं करने देंगे, लेकिन किसान मानने को तैयार नहीं है। लेकिन जो रविवार की जो बैठक है शाम की, उसके अंदर क्या कुछ निकल के आता है उसके बाद बड़ा फैसला किसान ले सकते हैं। ऐसे में किसान आज पीछे हटने को तैयार नहीं है, शांति प्रिय बैठ गया है लेकिन पीछे हटने को तैयार नहीं है। जी।
बिल्कुल प्रदीप, आप बने रहिए हमारे साथ और जानकारी देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और नजर बनाए रखने के लिए।
तो देखिए, किसानों का जो आंदोलन है वो लगातार जारी है और अपनी मांग पर अड़े हुए हैं किसान। अभी फिलहाल शांतिपूर्वक जरूर बैठे हैं, लेकिन अभी इंतजार है चौथे दौर की बैठक का। क्या कुछ बात जो है वो चौथे दौर की बैठक में होती है, ये देखने वाली बात होगी और उसके बाद ही तमाम किसान अपनी अगली रणनीति बनाएंगे।